चीन की साजिश की भी पड़ताल। चुनाव से पहले दिल्ली नगर निगम में सीटों की संख्या घटी। केंद्र की अधिसूचना में दो सौ बहत्तर से ढाई सौ सीटें करने का फैसला। एस सी कोटे से बयालीस सीट रिजर्व। और बिहार के नवादा में एस पी का अजीबोगरीब एक्शन। डायरी अपडेट न होने पर पांच जूनियर अफसरों को हवालात में रखा। मुख्य सचिव के निर्देश जारी कर अच्छे सलूक की दी हिदायत।
एल टी टी ने ऐसे ग्रेनेड निकाला और ऐसे फेंकना चाहा और मेरी नजर उस पर पड़ी, वो निकला, निकलते ही मैंने उसको कैच करा और उसी उग्रवादी को ठोक दिया वापिस, और लगते ही वो बड़ाम दे फटिया और मैं गाड़ी में लेट गया। एक सेकंड के सौवां हिस्सा में फौजी को सोचना पड़ता है कि गोली की रफ्तार बहुत तेज होती है। आंख मिची और दुर्घटना घटी। जिस तोलोलिंग का जिक्र करते हैं वो turning point of Kargil war था। तोलोलिंग के साइड में जो नाला सा बनता उस नाले में मैं ऐसे पीछे गया, मैंने उसको ऐसे देखा, मुझे यार ये जगह बढ़िया है, यहाँ से आ, आम आदमी तो नहीं चढ़ सकता, अगर इधर से हम अगर रस्सा बांध के पीछे से चढ़ जाए तो दुश्मन के बिल्कुल नजदीक हो जाएंगे। बोले बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हो भाई तुम, बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हो। बोले ले रहे हो तो ले रहे। मेजर अनवर खान संभाल, बहुत दे रहे हो गाली काटते हुए, हिंदुस्तान का सिपाही गाली नहीं देता गोली देता है, मेरे को संभाल। मैंने वो कमांडो टाइगर काटा, फिर काटते मतलब उसका सिर पकड़ा, सिर गच बटाया, बटा दे बोले आ। और मैं जैसे भारत माता की जय बोलता ऊपर गया और जाने के बाद वो जय बोली जोर जोर से। उस टाइम में मेरे साथी किसी ने जय नहीं बोली, जब मेरी गोडी गल गया, मैं कहा दोस्त मेरे दोस्त गए, राम का बहुत बुरी करी भगवान।
वो कारगिल का पहला झंडा था जो आपने कई बार ऐसे देखा होगा ना, झंडा सात बजे खड़ा हुआ, वो मैं ही था। वो
नमस्कार, जय हिंद, Vande Mataram. मैं हूं श्वेता सिंह। करगिल के युद्ध में यह पहले पलटवार, पहली जीत और चोटी पर लहराते पहले तिरंगे की कहानी है। असली होने के बावजूद यह कहानी पूरी फिल्मी है, जहां हीरो को एक नहीं, दो नहीं, अट्ठारह गोलियां लगती हैं, वो फिर भी जंग में डटा रहता है और तिरंगा लहराकर जिंदा लौटता है। यह कहानी टू राजपुताना राइफल्स के उन सभी वीरों को भी समर्पित है जो तोलोलिंग के असंभव मिशन के लिए निकले थे। और यह कहानी सुनाएंगे तोलोलिंग के महावीर दिगेंद्र सिंह कोबरा, जो मौत के मुंह से वापस लौटे अड़तालीस पाकिस्तानियों को मौत के घाट उतारकर।
मेरा मुन्ना भर्ती कर ले हो सुन रग रूटी सरदार, अरे मेरा बच्चा भर्ती कर ले हो सुन रग रूटी सरदार। अरे बुरी गति हो रही सूरों की, इज्जत है कायर कूरों की, करे परोपकार से प्यार, मेरा मुन्ना भर्ती कर ले हो सुन रगरूटी सरदार। जय हिंद, नमस्कार, Vande Mataram. इस बॉडी में जो डी एन ए है वो एक आजाद हिंद सैनिक की पुत्री का डी एन ए है और एक आजाद हिंद सैनिक का डी एन ए है।
अच्छा।
मेरे नाना जी आजाद हिंद में शहीद हो चुके थे। उन्नीस सौ अड़तालीस की लड़ाई में मेरे पापा के पांच गोलियां लगी थी पीर बड़े की पहाड़ी पर। हमारे पापा जी यही कहते थे, बेटा इस धरती का नाम वीर भोगा वसुंधरा है। तो सत्य की जीत होती है हमेशा बेटा, और वीरों की जीत होती है।
नाना स्वतंत्रता सेनानी, पिता भारतीय सेना के वीर योद्धा। सैंतालीस अड़तालीस के युद्ध में ग्यारह गोलियां खाने के बाद भी हार नहीं मानी थी। यही संस्कार अपने बेटे को दिए और सेना में भर्ती होने को प्रेरित किया। जितना समय दिगेंद्र ने भारतीय सेना में बिताया, उतने ही किस्से उनके नाम के साथ जुड़ते चले गए।
तो ये कोबरा क्यों कहते हैं आपको, ये नाम कैसे कमाया आप?
पवन ऑपरेशन श्रीलंका में शुरू होगा तो हमारी बटालियन के छत्तीस आदमियों को वहां बुलाया गया था और उसमें हमारी प्लाटून को नियुक्त किया गया।
अच्छा।
तो वहाँ हमें पंद्रह बीस दिन या महीना दो महीना हो चुके थे। तो वह जनरल साहब की गाड़ी में ऐसे जीप में चलते रहते थे। एक दिन क्या हुआ कि ऐसे पुलिया थी और उसके नीचे से वो पानी बहता था और उस पुलिया को हमने ऐसे जनरल साहब की गाड़ी थी यहाँ से क्रॉस होती है और हमारी ओपन जीप थी, उसमें मैं इस साइड में ऐसे बैठा हुआ था, इस साइड मेरा दूसरा साथी था, दो सामने थे।
हम्म हम्म हम्म
तो वो मेरी नजर मतलब ऐसे थी, तो वो एल टी टी ने ऐसे ग्रेनेड निकाला और ऐसे फेंकना चाहा जनरल साहब की गाड़ी में, तो जनरल साहब की तो स्पीड से निकल गई और वो हमारी गाड़ी आ गई और मेरी नजर उस पर पड़ी।
हाँ। हम्म
वो निकला, निकलते ही मैंने उसको कैच करा और उसी उग्रवादी को ठोक दिया वापिस, उसका यहाँ लगा और लगते ही वो बड़ाम दे फटिया और मैं गाड़ी में लेट गया और लेटते वो बड़ाम दे जैसे ही फटिया और वो उग्रवादी तो खत्म, धुआं दोहरा, हमने गाड़ी बचाई, आगे चले गए।
हम्म अच्छा।
तो जनरल साहब पांच किलोमीटर पर गए तो वहां रोका, तो उन्होंने पूछा, बोले वो उग्रवादी का ग्रेनेड उग्रवादी को ही ठोक दिया, वो जवान कौन सा था?
हाँ।
बोले सर अपना ये राइफलमैन दिगेंद्र था। बोले दिगेंद्र नहीं, ये तो कोबरा है।
हाँ।
उस दिन से मुझे भारतीय फौज पूरी कोबरा कहने लगी।
बहादुरी के ऐसे ही झंडे बुलंद करते हुए दिगेंद्र सिंह को भारतीय सेना में तेरह साल हो चुके थे जब उन्नीस सौ निन्यानवे में कारगिल युद्ध छिड़ा। दिगेंद्र की यूनिट टू राजपुताना राइफल्स उस समय कुपवाड़ा में थी जब उन्हें करगिल पहुंचने का आदेश दिया गया। तोलोलिंग पे नुकसान पे नुकसान हो रहा था, लेकिन कोई उसको तिरंगा लहरा नहीं रहा था वहां पर।
जी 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 जिस तोलोलिंग का जिक्र करते वो turning point of Kargil war था, जो हमारा सौभाग्य, हमारी बटालियन टू राजेव का सौभाग्य था कि उस पर उससे पहले उस पर तीन बटालियन ने हमला किया था।
हम्म हम्म हम्म
एक बटालियन के सोलह सैनिक, एक के अठारह और एक के बाईस शहीद हुए थे और एक बटालियन की तो डेड बॉडी भी चौदह दिन बाद उठाई थी। लेकिन वहां कैजुअल्टी पे कैजुअल्टी हो रही थी, कोई कामयाबी नहीं। इकतीस मई को हमारी यूनिट को दिया टास्क वहां तोलोलिंग पे। तोलोलिंग पे हमारे सी ओ साहब थे कर्नल एम बी रविंद्रनाथ।
जी।
तो वो बोला कि भाई अपने छत्तीस घंटे का टाइम मिला कारगिल जाने के लिए, तो हम वहां कुपवाड़ा से छत्तीस का चौबीस घंटे में पहुंच गए। द्रौपदी कुंड नाम की जगह एक, वहां पर हमारी बटालियन को बोलो क्लाइमेट शूट करो फटाफट फटा, पहाड़ियों पर जा करके हम दौड़ दौड़ के पहाड़ियों पर जाते थे सांस, क्योंकि अल्टीट्यूड में हम पहले गए थे लेकिन अभी नए ताजा गए तो क्लाइमेट शूट तो करना ही पड़ता है।
आपकी उम्र उस समय कितनी थी?
मैं उस टाइम पे बिल्कुल जवान था, तीस साल का, यानी कि जवानी की असली जवानी तीस साल ही होती है, तो उस टाइम तीस साल का था मैं।
अच्छा, हाँ, तीस साल के थे।
हाँ,
हाँ। द्रास में जब गड़बड़ी की पहली आशंका नजर आई थी तब अठारहवीं ग्रेनेडियर्स को घाटी से द्रास मूव कर दिया गया था। तब आकलन यह था कि चोटी पर आठ दस घुसपैठिए हैं बस। सैनिकों से कहा गया ऊपर जाओ, गर्दन पकड़ के सबको नीचे ले आओ।
नागा, गढ़वाल और ग्रेनेडियर्स तीन रेजिमेंट के सैनिक ने दो ओर से तोलोलिंग पर जाने का प्रयास किया, पर बढ़त हासिल नहीं कर पाए। सत्रह मई को भारतीय वायुसेना ने तब अपना पहला टोही विमान निकाला। जो तस्वीरें सामने आई, स्थिति एकदम साफ हो गई और छब्बीस मई को भारत ने ऑपरेशन विजय का ऐलान कर दिया। पर तोलोलिंग की लड़ाई भीषण होती जा रही थी। यहां एक महीने बाद भी कामयाबी नहीं मिली थी। पर ग्रेनेडियर्स के अनुभव को समझकर अब राजपुताना राइफल्स अपनी योजना बना रहे थे।
सी ओ साहब ने पूछा, बोले बोलो भाई सभी कमांडर बताओ, बताओ अपनी अपनी राय बताओ। तो हम सब ने बोले सर ऐसे है, माइन फील्ड को उठाया जाए, कोई कुछ कहे कुछ, अपनी अपनी राय सभी ने दी और सभी कमांडर तगड़े थे, जब राय थी जो सभी। फिर मेरे को पूछा, बोले हाँ बेटा दिगेंद्र कोबरा बता तू। मेरे को सर मैं वो तोलोलिंग के पीछे की तरफ गया था और वहां ऐसे पत्थर है, वहां पत्थरों के साथ साथ मैं ऐसे ऐसे इस प्रकार से मैं गया था पीछे, और वहां से तकरीबन अस्सी नब्बे या सौ मीटर या एक सौ दस मीटर होगी वहां, मतलब ऐसे खड़ी है और वो थोड़ी सी वहां रस्सा बांध दिया जाए पीछे से तो दुश्मन का बिल्कुल नजदीक पहुंच सकते हैं अपने।
हम्म
बोले बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा? मगो सर मैं माउंटिंग वेलफेयर कोर्स है मेरा, कमांडो है, पी टी है, कराटे ब्लैक बेल्ट हूँ।
हम्म
बोले वो रस्सा बांधेगा?
हम्म
मगो सब बांध दूंगा। दरबार हुआ सुबह तो हम गए वहां पर, तो मैं सबसे पीछे बैठा हुआ था।
हम्म हम्म
तो उस जगह बैठा तो जनरल मलिक साहब ने वो सैन्य मॉडल बनाया तोलोलिंग का, भाई ये तोलोलिंग पहाड़ी है और यहाँ हमारी भारतीय सेना ने बहुत भयंकर कैजुअलिटी दे दी है, लेकिन कोई कामयाबी नहीं मिली है। अब बताओ किसी भी कमांडर को कोई शक, कोई कोई पूछना चाहता है, कोई राय, कोई बताओ मुझे। तो मैं वहां खड़ा हूं, सर जय हिंद, best commando of the Indian army Naik Digendra Kumar उर्फ कोबरा। मुझको सर मेरी एक रिक्वेस्ट है। बोले क्या? मुझको तोलोलिंग इस प्रकार से है, फौज में मुझको साहब हम मरने के लिए नहीं आए। बोले तो? मुझको मारने के लिए आए साहब। सही तो मेरे मेरी नॉलेज में मरना बहादुरी नहीं है साहब, मारना बहादुरी है। मेरे बाप ये कहता, बोले मार के जंग जीती जाती है बेटा, मर के नहीं जीती जाती।
एक सिपाही के ऐसे जज्बे ने जनरल मलिक का दिल जीत लिया। दिगेंद्र जैसे अनुभवी और बहादुर सिपाही के नाम भर से पूरी पलटन में हौसला भर जाता था और उनकी खासियत थी आगे बढ़कर जिम्मेदारी उठाना। जो पहली रेकी पार्टी होती थी और जो रस्सी सही से बांधते, क्योंकि उसमें रोप एक बार बंध गया उसके बाद उस रास्ते पर चलना है सबको, तो आप अस्सी प्रतिशत काम कर देते थे।
जी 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 जी
तो ये जो करगिल वॉर में किसी भी बैटल में, किसी भी लड़ाई में जीत का श्रेय जाता है, ये सब उस पहले सैनिक को जाता है जो वो रोप बांध कर आता है ऊपर तक।
हाँ जी जी।
सही साहब?
बहुत पहल तो किसी को तो करना ही पड़ेगा।
हाँ।
अगर ये लैंड में चल रहे हैं, हम आर डी परेड में चल रहे हैं, तो पहला सिपाही का तो कैमरा तो उसी पर जाएगा भाई, वो पहला तो हाथ वही चलाओगा ना, या कमांड देगा तो बोले परेड सावधान, सामने से तेज चाल, तो पहला ही बंदा कदम मारेगा पहला, तो पहल तो किसी को तो करनी पड़ेगी जी।
हाँ। हाँ। तो पहल आपने कर दी थी रात के सन्नाटे में या तो बर्फ से कंपकपाहट थी या फिर सन्नाटे को चीरते धमाकों की थरथराहट। कील ठोकते, रस्सियां बांधते सैनिक आगे बढ़ रहे थे।
वहां तो पता ही नहीं कितने मोर्चे हैं। और उस टाइम पे हमने बिफोर्स गन का डायरेक्ट फायर करा। मैं सी ओ साहब को बोला, मुझको सर डायरेक्ट फायर चाहिए तो लोग बोले क्यों डायरेक्ट फायर का फायदा? मेरे को इनडायरेक्ट फायर ऐसे पड़ता है, अगर वो मेरे पर पड़ेगा तो छोलता ही ले जाएगा।
हम्म
अगर इनडायरेक्ट फायर यहाँ से पीछे से आओगा और यहाँ जाएगा तो पाकिस्तान में फाटेगा, और यहाँ टकराओगा तो यही फाट जाएगा, मेरा तो नुकसान नहीं होगा ना।
हम्म
अरे बोले शाबाश। तो वो सारी गन उसके ऊपर इस प्रकार से फायर, डायरेक्ट फायर शुरू कर दिया।
डायरेक्ट फायरिंग हुई वहां।
और जब तक मैं वो रस्सा बांधा, जब तक वो डायरेक्ट फायर होता रहा। फिर मैं चौदह घंटे में रस्सा बांध दिया और मेरे सी ओ साहब को बता दिया मैंने, मुझको साहब मैंने अपना काम कर दिया। बोले तू चीफ से बात करे एक बार, चीफ साहब को बता, बहुत खुश होंगे।
हाँ।
तो मम्मो साहब मैं बताऊं क्या? हाँ बोले तू बता यार, क्या दिक्कत है? मैं कहा मगो साहब जय हिंद। बोले हाँ बेटा दिगेंद्र बता कैसी पोजीशन है। मैं मगो साहब उसके ऊपर मैंने दूरबीन चौदह घंटे बांधा था मैंने उस टाइम पे, ठोकता ठोकता तो वो गन ऐसे लग रही, कोई इधर कोई इधर कोई इधर, कोई पत्थरों का संकट ऐसे मोर्चे मोर्चे, एक मोर्चा यहाँ एक वहां और एक वहां एक वहां, इस प्रकार से वो मोर्चे लगे हुए थे।
हम्म हाँ। बारह जून की रात तोलोलिंग पर फाइनल चढ़ाई की योजना थी। तोलोलिंग को मुक्त कराने के लिए मेजर विवेक गुप्ता की कमांड में टीम तैयार थी। नायक Digendra Kumar सिंह, सूबेदार भंवरलाल भाकर, सूबेदार सुरेंद्र सिंह राठौड़, लांस नायक जसवीर सिंह, नायक सुरेंद्र, नायक चमन सिंह, लांस नायक बच्चू सिंह, सी एम एच जशवीर सिंह और हवलदार सुल्तान सिंह नरवारिया पर जिम्मेदारी थी। तोलोलिंग की पहाड़ी पर पाकिस्तान ने ग्यारह बंकर बना रखे थे और तोलोलिंग फतेह के लिए इन बंकरों को उड़ाना जरूरी था।
बारह जून की रात को मैंने अठारह हैंड ग्रेनेड और साढ़े तीन सौ गोली ए के सैतालीस की और एक ए के सैतालीस, एक पिस्टल, एक कमांडो डैगर जो इतना बड़ा चक्कू होता है जो साइनाइड में भिगोया होता है, वो मैंने चक्कू लिया था। मैं को साहब पहले बंकर के अंदर मैं बर्बाद कर दूंगा। तो सुल्तान भंवरलाल बोलता तो साहब जी दूसरा भंवरलाल के नाम लिख दो।
वसीयत यशवीर बोलता है हम मेरठ के शेर हैं, सेम टू सेम आवाज बता रहे हो आज उनकी।
हम्म
बोले हम मेरठ के शेर हैं, पाड़ के दिखा देंगे, हम हर युद्ध में जीत हासिल करिए। बोले तीसरा मैं मैं शाबाश भाई। बोले वो सुमेर सिंह राठौड़ बोलता है हाँ भाई राजस्थान के शेर है हम, चौथा हम भी उठाएंगे। बोले फिर गुप्ता साहब बोले बोले अच्छा तुम ही हो तो मैं किस लिए आया हूँ?
हम्म
बोले पांचवा मैं। मैं कहा कंपनी कमांडर साहब आप बीच में ही ठीक है।
हाँ।
मैं बोले मैं आप बीच में ही ठीक है। तो बोले ओके। ऐसे सुल्तान सिंह नरवारिया, नायक सुरेंद्र नायक, वो लेस नायक बच्चन और चम्मन और वो सिपाही, हम सब के वो भाई दस बंकर है ना, जब तक तो हम उसके सांप की तरह रेंगते हुए उसके पास जाएंगे और जा करके उसमें ग्रेनेड लूपिंग करेंगे ताकि हमारी कैजुअलिटी कम से कम हो और जीत हमारे को निश्चित मिले।
हम्म और ये रात के समय आप लोग आक्रमण करने वाले।
ये रात को समय बारह जून की वो घनघोर रात जो खुद का हाथ भी नहीं दिखाई दे रहा था।
रात के साढ़े आठ बजे थे जब अंधेरे की चादर ओढ़कर टुकड़ी उस खतरनाक मिशन के लिए निकल पड़ी। हड्डियों को गलाती बर्फीली हवाएं चल रही थी और इस चुभती सर्दी में रस्सी के सहारे जवान अपने मिशन की ओर बढ़ रहे थे।
हम जैसे सांप की तरह रेंगते हुए गए, अंदर जैसे गए तो मेरा बैंकर सामने ऐसे ही बैंकर आया मेरे नजदीक, तो उसमें चारों तरफ तो बर्फ पड़ी हुई थी और वो बीच में काला काला मुझे ऐसे दिखाई दिया।
हम्म
मैं सोचा है कहीं काला पत्थर है, इसको पकड़ ले।
हम्म
तो उस पर जैसे ही हाथ डाला तो दुश्मन की बैरल आ गई मेरे हाथ में, बैरल।
ओहो, हाँ।
और डालते ही मैंने अमर दिगंदर धोखा, क्यों फायर तो कर नहीं लिया था वो।
हाँ।
और मैंने जैसे ही अपनी तरफ ऐसे फायर उसने खींचा और वो कहीं खड़ा ही था बैंकर के अंदर दुश्मन, और उसने डर दे फायर करा तो पहले गोली यहाँ लगी मेरे, ये अंगूठे में, ये अंगूठा उठ गया।
हाँ, ये अंगूठे में।
और उसके बाद में ये गोली लगी तो मेरे को पता ही नहीं चला। ये इस जगह पर ये देखो तीन गोली यहाँ लगी, ये एक दो तीन गोली ये लगी और दो गोली लगी एक सैतालीस में यहाँ से, वो भी मेरे हाथ से छूट गई। अरे मेरे को भगवान बहुत बुरा धोखा, मैं सोचा तो धोखा होगा अपने साथ में।
तो गोली लगती है तो उस समय कैसा महसूस होता है?
उस समय कुछ भी नहीं पता चलता, रियलिटी पूछे तो मतलब हेड सूट और चेस्ट के बीच में लगता है तो आदमी डेथ हो जाता है, वो बोलता नहीं।
हाँ, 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 हम्म
बाकी कोई भी हिस्से में गोली लगती है तो वो इस प्रकार से लगती है ऐसे, जैसे कपड़े का झटका सा नहीं लगता, ऐसे होता है।
हम्म हाँ, हाँ,
गोली का लगते हैं तो दर्द नहीं होता,
लगते ही नहीं होता है बाद में।
बाद में तो भयंकर दर्द होता है।
अच्छा,
तो वो तो मतलब एक फौजी है, मैं तो कमांडो था, अगर मेरा तो कोई ऐसे हाथ काटे तो भी मैं तो रोऊंगा नहीं, तो करे।
हाँ, पर आपको ये दाहिने कंधे में तीन गोली लग चुकी थी।
हाँ ये गोली लगी, लेकिन ये अंदर ज्यादा नहीं गई, ये साइड में मेरी दो दो आंगल खाल छोलती गई और हाथ भी नहीं टूटा इसमें।
हाँ,
अगले हाथ में जाकर के ऐसे फिट होगी, लेकिन मेरा हाथ बरकरार काम कर रहा
हाँ, मतलब भगवान चाहते थे और रखा था कि दिगेंद्र साहब अभी बहुत बड़ी भूमिका निभाने वाले हैं।
है। <laughs> मालिक है वो तो सबका वही है।
और आपका अंगूठा ये उड़ चुका था बिल्कुल बाएं हाथ।
ये अंगूठा उठ गया।
दुश्मन के इतने करीब गोलियों से छलनी और हाथ से मशीन गन भी छूट चुकी थी। दिगेंद्र को जल्द ही कोई ऐसी योजना सोचनी थी कि मिशन फेल न होने पाए। अब अब आगे क्या? अब आपको लग गई तीन गोली, चौथी गोली अंगूठे पर, तो अब आपने क्या किया?
हाँ हाँ गुड हाँ। अभी मैंने एंड टू एंड अपने पीठू में से ग्रेनेड निकाला, एक और दो, और वो जो वो जो बैंकर की झांकी थी ना उसमें गट ठोका, और ठोकते ही ना मिल अंदर पड़ाम दे फटिया, फटते अंदर से आवाज आई अल्लाह अकबर, काफर का अटैक, आ काफर हिंदुस्तानी काफरों का अटैक है।
अच्छा, पहला बंकर नष्ट हो गया। दिगेंद्र ने अपना वादा निभाया था, लेकिन अब बाकी की कार्रवाई में तेजी की जरूरत थी क्योंकि दुश्मन अलर्ट हो चुका था।
अभी वो तो याली बोले हमारे बोले बोला राजा रामचंद्र की जय, बोले बजरंगबली की जय, और डट डट डट।
चोटी पर पहुंचने तक टुकड़ी को एक भी कैजुअलिटी का सामना नहीं करना पड़ा था, लेकिन उस वक्त जब दिगेंद्र ने पीछे मुड़कर देखा तो उनका कलेजा तार तार हो गया।
और मैं जैसे भारत माता की जय बोलता ऊपर गया, और जाने के बाद में जय बोली जोर जोर से। उस टाइम में मेरे साथी किसी ने जय नहीं बोली। जब मेरी गोडी गल गया, मैं कहा दोस्त मेरे दोस्त गए, राम का बहुत बुरी करी भगवान, एक भी साथी जय नहीं बोली।
Commanding officer major Vivek Gupta समेत सभी साथियों को दुश्मन की गोलियां लग चुकी थी। कुछ बंकर नष्ट हुए थे पर मिशन पूरा नहीं हुआ था।
अब मैं वहां से क्या करा, फर्स्ट एड किया, और मेरे साथियों ने तीस आदमी को मार दिया। कोई दस मिनट में, कोई घंटे में, कोई आधे घंटे में, सब के सब मेरे नौ साथी सुबह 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 साहब सुबह चार बजे शहीद हुआ थे। सुबह चार बजे शहीद हुआ, सुबह
पूरी लड़ाई ये अंधेरे में ही चल रही थी,
अंधेरे में चली। तो सुबह चार बजे तक मैं कभी इस साइड में गन के पास जाऊंगा, ऐसे रेंगता रेंगता, और मैं सोचा दिगेंद्र अगर तू अगर ढीला पड़ेगा तो तू खत्म हो जाएगा। तो मैं अपनी जान बचाने के लिए ही दुश्मनों को मार रहा था। मतलब क्या है कि रुकते ही तो जाम हो जाता। तो मैंने अपना धीरे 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 ऐसे गया, और वो बैंक ऐसे फायर करी गन, उसके नीचे जाऊं, ग्रेनेड निकालूं और धीरे ऐसे टटोल गिरे, धीरे अंदर छोड़ दूं, वहां पत्थर का सारा गड़ाम गड़ाम, तो कभी पत्थर सिर पर कभी मंगरा में, कभी ऐसे पड़ते रहे, और फिर आराम से पत्थरों से निकलूं, और फिर रोज देखूं की साइड में। उतनी देर वो मेजर अनवर खान मुझे गाली कर आए हिंदुस्तानी कुत्ते कोबरा, क्योंकि वायरलेस सेट पे मुझे वो कोबरा कोबरा जूता बोल रहे थे ना, आज तेरे सोलह टूक करूंगा, मैंने पठानी का दूध पिया है, मेरा नाम मेजर अनवर खान है।
सुन रहा था। हाँ,
वो मुझे गाली काटे बहुत बुरी बुरी, वो जो मैं आपको बता नहीं सकता। तो वो बामों को बेटा कोई ना, मुझको तू कुत्ता कह चाहे कुछ भी कह, कहता रहे। मैं अपनी उनकी बात सुनता रहा, धीरे धीरे उसकी पोजीशन देखता रहा, भाई कहाँ से बोल।
मतलब वो गुस्सा दिला रहा था कि बाहर निकले और हम खत्म करें।
हाँ बहुत ज्यादा गुस्सा दिया, लेकिन मैं तो कमांडो था और कमांडो को तो ना मिल गो ऊपर अगर कोई ऐसे घूस भी दे ना, कोई मतलब चक्कू भी घूस दे तो भी वो डेड बॉडी बन के रह जाएगा और मौका लागते ही फोड़ देगा।
हाँ। सामने से पाकिस्तानी सेना का नेतृत्व कर रहा मेजर अनवर खान बार बार चुनौती दे रहा था। दिगेंद्र तेजी से सोच रहे थे कि उनका अगला दांव क्या होना चाहिए।
जैसे जैसे सुबह चार बजे तक मैं ग्यारह बंकर उड़ा दिया। मेरे एक साथी लहसना एक बच्चन, वो का सिर में गोली लगी हुई और वो बोलता कोबरा एल एम जी ले ले तू, तो उसको लास्ट उसने मुझे एल एम जी दी और उसके साढ़े सात सौ गोली थी, वो अन्वेषण लिया मैंने।
हाँ। अच्छा।
और वो लेकर के बर्फ में कटी हुई सीढ़ियों को जैसे ही मैं ऊपर चढ़ा और वो मेजर अनवर खान जो अपने जो सामने सी ओ साहब की पार्टी थी ना, जो सौ मीटर पर उस पर दबा दब फायर कर रहा था, ऐसे वो फायर कर रहा था उधर, तो वो फायर कर रहा था तो उधर मैं उसका पीछे चढ़ा, मैं मेजर अनवर खान संभाल, बहुत देर हो गाली काटते हुए, हिंदुस्तान का सिपाही गाली नहीं देता गोली देता है, मेरे को संभाल।
हाँ। अच्छा। हम्म। पाकिस्तानी मेजर अनवर खान दिगेंद्र सिंह के सामने आ चुका था और उन पर बंदूक तान दी थी।
और मैंने उसके ऊपर गोली ठोकी। उसने क्या हुआ, मेरी एल एम जी में वो एक ही गोली थी, वो मैगजीन में वो उसने फायर कर ली थी लजनाई बच्चन ने, और उसमें एक ही गोली थी मैगजीन में। अरे मेरे को धोखा दी के अंदर, मैंने वो फायर करा तो एक ही गोली फायर हुई। अब वह गोली फायर हुई, वह होश का उसका पिस्टल में लगी या हाथ में लगी वो मुझे पता नहीं, इतना मुझे पता, वो पता नहीं भाई। अब वह छूट गई, उसने ग्रेनेड मारा ऐसे मेरी तरफ, तो ग्रेनेड को तो पता नहीं कैसे गया, तो वो नीचे फटा, तो वो छोटे छोटे टुकड़े जो पत्थरों के टुकड़े वो मेरे लगे यहाँ पर। मैंने वो कमांडो टाइगर काटा फिर।
अच्छा।
वो कमांडो टाइगर काटा, काटते मतलब उसका सिर पकड़ा, सिर गच बटाया, बटा दे बोले आ, फिर बाद मेरे दिमाग में आई मुंडी काट।
क्या आप अपना मीडिया प्लान बनाना चाहते हैं स्मार्ट? तो चुनिए नए चैनल aaj tak live टीवी को अपने कनेक्टेड डिवाइसेस पर। पहुंचिए।
अपन को प्रोमो रिकॉर्ड करना है बाबा।
नहीं, इतनी हरियाली दिल्ली में दिखाई नहीं देती जल्दी। अब देखो तरे हरा है, ऊपर हरा है, दाएं बाएं सब कुछ हरा हरा है,
ये सब तो गायब हो जाएगा भाई।
और कुछ दिखेगा नहीं,
कुछ दिखेगा नहीं।
यही तो है चमत्कार।
आपको वो याद है एपिसोड वन, जो असली तीन तालियां उनको याद है, टी आर पी का ट्रैप, मरकही पुलिस और सेक्सी प्याज पर चर्चा।
क्या बात।
वहां से हम सौवें पे जा रहे हैं।
अरे जय हो तो बोलना भूल ही गए।
हाँ, जय हो।
हाँ जय हो।
तीन ताल दस सितंबर को पूरे कर रहा है अपने सौ एपिसोड। सभी तीन तालियों को बधाई हो।
जंगल का भालू जंगल का मोर, शेर की दहाड़ से मचता है शोर। The jungle show aaj tak digital पर। सोशल मीडिया पर लिखिए हैशटैग the jungle show और देखिए हमारे ये शो।
ना पक्ष ना विपक्ष, ना लेफ्ट ना राइट, ना मिर्च ना मसाला, खबरों का बोलबाला, निडर निर्भीक सबसे सटीक स्पेशल रिपोर्ट सिर्फ आज तक पर।
तोल मोल के बोल फिर बात बनेगी, फिसली जुबान तो जनता पूछेगी क्या बोल गए नेताजी। देखिए सिर्फ आज तक डिजिटल पर। सोशल मीडिया पर लिखिए हैशटैग क्या बोल गए नेताजी और देखिए हमारे ये शो। फालतू बात या बकवास नहीं करेंगे बर्दाश्त, खड़ी हो जाएगी खाट जब चित्रा लगाएगी वाट वाट।
पूरी सुनियोजित रूप से इस कार्य को अंजाम दिया।
क्या यूपी में माहौल बिगाड़ने की साजिश हो रही है? क्या यूपी में धर्म के नाम पर बांटने का षड्यंत्र हो रहा है? यूपी के बुलडोजर वाले एक्शन से किसके पसीने छूट रहे हैं? यूपी में अमन चैन से किसे बेचैनी और किसे बौखलाहट हो रही है? हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, ये सवाल क्यों उठ रहे हैं, ये जानने समझने के लिए सबसे पहले आपको लखनऊ के इस मंदिर में ले चलते हैं। ये लखनऊ का मशहूर हनुमान मंदिर है। हनुमान जी की लेटी हुई प्रतिमा का दर्शन करने रोजाना भक्तों की भारी भीड़ जुटती है। लेकिन दो दिन पहले यहाँ एक ऐसी वारदात हुई जिसने हनुमान भक्तों को विचलित और आहत कर दिया है। इस मंदिर में हनुमान जी की मूर्ति खंडित कर दी गई है। इस मंदिर में शनि महाराज की मूर्ति भी तोड़ दी गई है। इस मंदिर की धर्म ध्वजा को भी नुकसान पहुंचाया गया है।
और इन सब करतूतों के पीछे जो शख्स शामिल था उसका नाम है तौफीक, जो शिवा बनकर मंदिर आया था। उसने मंदिर प्रबंधक को हिंदू नाम बताकर धोखा दिया। हिंदू भक्त का चोला पहनकर वो यहाँ आया, पहले भक्तों में घुला मिला और फिर उस साजिश को अंजाम देने में लग गया जिसके लिए वो भेष बदल कर आया था।
हिंदू धर्म के वेश में आए हुए युवक <clears throat> जिस प्रकार से इस घटना को अंजाम देता है, ये पर्दे के पीछे एक बड़ी साजिश है उत्तर प्रदेश की सरकार को बदनाम करने को लेकर के, क्योंकि योगी जी एक बेहतर काम कर रहे हैं, उसको बदनाम करने के लिए ये रचना रची गई है। हिंदू महासभा की तरफ से कल रात में मैंने उच्च अधिकारियों श्री चिरंजीव सिन्हा ए डी सी पी और ए सी पी I P Singh ji से कल बात की कि मंदिर की सुरक्षा पूरे सुनिश्चित की जाए।
ये कोई मामूली घटना नहीं है, इसे एक शख्स की सनक समझकर नजरअंदाज करना भी सही नहीं होगा, क्योंकि इस मंदिर में अगले दिन बड़ा आयोजन था और उसी दिन इसी इलाके में मुस्लिम समुदाय का भी बड़ा आयोजन हो रहा था। आज तक के पास उस दिन का एक्सक्लूसिव सी सी टी वी footage है। आज तक के पास उस शख्स की पूरी डिटेल है। तौफीक शिवा बनकर आया और लखनऊ के भाईचारे को आग लगाने की कोशिश की। उसने हिंदू होने के सबूत के तौर पर फर्जी आधार कार्ड भी दिखाया। वो पुलिस की गिरफ्त में आ चुका है, उसका भाई भी हिरासत में है। लेकिन क्या उसने ये सब अकेले किया या इसके पीछे कोई बड़ी साजिश थी? लखनऊ के लेटे हुए हनुमान मंदिर में अब पूजा अर्चना शुरू हो गई है, लेकिन लखनऊ पुलिस इस घटना के पीछे माहौल बिगाड़ने वाली साजिश की पड़ताल करने में लग गई।
तोल मोल के बोल, फिर बात बनेगी। फिसली जुबान तो जनता पूछेगी, क्या बोल गए नेताजी? देखिए सिर्फ आज तक डिजिटल पर। सोशल मीडिया पर लिखिए हैशटैग क्या बोल गए नेताजी और देखिए हमारे ये शो।
युद्ध भूमि में लड़ रहा हर एक सैनिक शौर्य का प्रतीक होता है। टू राजरिफ के हर योद्धा का इस विजय में पूरा पूरा योगदान था। घायल होने के बावजूद दिगेंद्र को एहसास था कि चोटी पर तिरंगा लहराना है तो अनवर खान को मार गिराना ही होगा।
अब वो सीधा मेरे पर डाई मारी, मैंने वो डाई उसका हाथ इधर और मैं एल एम जी छोड़ी उसका ये पकड़ा यहाँ से सीधा ऐसा कैसा टेटुआ, वो ये पकड़ दिया, आ हिंदुस्तानी मुझे छोड़ दे। मुझको तू तो बोले मैं पठानी का दूध पिया छुटवा किस लिए, दबा ले मुझको, थोड़ी देर डट जा यार डट जा मुझको। तो उसका टेटुआ दबाया, लोग गद्दम पट्टी होते और नीचे का आ काफर मुझे छोड़ दे। मुझको क्यों बरात मारा छोड़ दू तू, कोई रिश्तेदारी मारा छोड़ दू तूने। अब वो ऐसे हुआ, लेकिन वो क्या है कि भारी भरकम शरीर था मेरे से भी।
अच्छा,
हाँ, तो वो छुटागा, छुटाते ही जैसे ही, और उसने जो गोली मारी वहां पर, जो मेरे गोली मारी वो यहाँ लगी, जो बेल्ट की लाइन में।
कमर में। अच्छा, हाँ, साइड।
हाँ कब नहीं, जैसे ये बेल्ट है तो बेल्ट के यहाँ से नहीं है, यहाँ से निकल गई वो, वो जैसे कोई सी पेड़ का ऐसे छोतरा हड्डी का थोड़ा सा छोल लेगी ऐसे, टूटी टाटी कुछ नहीं, वो ऐसे ही मतलब छोल के लेगी बेल्ट की लाइन में, यहाँ लगी, यहाँ से ऐसे निकली, कहने मतलब इस साइड में। तो अब वो गद्दम पट्टी होया मैं, अब वो पाकिस्तान की तरफ जैसे ही भागना शुरू किया, मैं खड़ा हुआ तो ये टांग मेरी लड़खड़ा गई ऐसे बुरी तरह लड़खड़ाई। मैं मगर धोखा, मैं एक टांग दोनों हाथ टेके और टांग टेके उस पर डाई मारी सीधी ऐसे, बंदर की तरह डाई मारी ऐसे, और डाई मारी उसका कड़ पर पड़ा, पड़ते वो नीचे नीचे पड़ते वो ऐसे ढाल में गया, नीचे जाते वो, वो, वो मैंने वो कमांडो डाइगर काटा, फिर वो कमांडो डाइगर काटा, काटते मतलब उसका सिर पकड़ा ऐसे गच बटाया, बटा दे बोले आ, फिर बाद मेरे दिमाग में आई मुंडी काट ही ले मुझको।
अच्छा अच्छा, सवेरा हो चुका था। तेरह जून उन्नीस सौ निन्यानवे को सुबह के करीब पांच बजे होंगे जब तोलोलिंग पर तिरंगा लहराने लगा। नायक दिगेंद्र सिंह तिरंगे को देख देख फूले नहीं समा रहे थे। कितने पाकिस्तानी साहब मारे थे आपने उस दिन?
मुझे एक का भी नहीं पता मैंने कितने मारे, लेकिन मैं जैसे ही गया वहां श्रीनगर हॉस्पिटल में, तो देश का प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी मेरे तीन थप्पी मार के बोलता, वाह रे मेरे कलयुग के कर्ण बली, तो अड़तालीस मारे। ग्रेनेड से जो मरे वो अड़तालीस थे, और मेरे साथी उन गोलियों से मारे वो अलग थे। तकरीबन सत्तर अस्सी आदमी उस तोलोलिंग पर मारे, पूरी कंपनी खत्म करी थी वहां पर। पाकिस्तान की फाइव नॉर्थ लाइट इन्फेंट्री की एक कंपनी थी, उसको पूरी को खत्म किया गया।
आज भी दिगेंद्र के शरीर में उन गोलियों के निशान उनकी वीरता के सबूत के तौर पर मौजूद हैं। पलट कर देखते हैं तो यह मिशन असंभव था, पर देश के लिए यही होता है जवानों का पूर्ण समर्पण। अपनी जवानी, अपना जीवन, सब देश के नाम कुर्बान। पहाड़ी युद्ध में दो ही चीजें अहम होती हैं, आड़ और असलहा।
अस्सी नब्बे डिग्री की सीधी चढ़ाई वाले चट्टानों पर सैनिकों को आड़ थी केवल प्रार्थना की, और कई कई दिनों तक जंग के मैदान में बिना सपोर्ट फंसे रहने के कारण असलहा था, बंदूक का नेजा, अपने हाथ और हिम्मत। दुश्मन इतनी मजबूत स्थिति में था कि वो एडवांस शुरू होते ही रोक देता था। एक बार तो ग्रेनेडियर्स की दो पलटन सोलह दिन तक एक रिज पर फंसी रही। तोलोलिंग पर नियंत्रण मुमकिन हुआ था अनगिनत बलिदानों से। किसी भी मोर्चे पर कूच के लिए सैनिकों को प्रतीक्षा करनी होती थी मौसम के खराब होने की, यानी ऐसा वक्त जब बर्फीला तूफान हो, हवाओं की आवाज आर्टिलरी शेलिंग की आवाज से टक्कर ले सके। ऐसा वक्त जब तापमान माइनस दस बीस डिग्री तक गोते लगाए ताकि दुश्मन बंकर में छिपने को मजबूर हो जाए और आगे बढ़ते सैनिकों को देख न पाए। पर ऐसा मौका बार बार मिलता नहीं और सैनिकों में मुहिम को जल्द खत्म करने का जज्बा भी तो रहता है। ऐसे ही एक दिन आवेश और आवेग में ग्रेनेडियर्स की एक कंपनी की अगुवाई करते हुए मेजर अधिकारी तेजी से आगे बढ़े और दुश्मन के पंद्रह मीटर के दायरे में पहुंच गए। दुश्मन ने अपनी बंदूकों का पूरा जोर उस टुकड़ी पर लगा दिया, जैसे कोई दैत्य निरंतर आग उगल रहा हो। असलहा खत्म होने पर भारतीय सैनिक पाकिस्तानियों से गुत्थम गुत्था की लड़ाई में भी डटे। मेजर अधिकारी समेत दो सैनिक वीरगति को प्राप्त हो गए। गोलीबारी इतनी भीषण थी कि सैनिक अपने शहीद साथियों के शव भी नहीं उठा पा रहे थे। कैप्टन सचिन निम्बालकर उस समय घातक टुकड़ी की अगुवाई कर रहे थे। पंद्रह हजार फीट पर एक बड़े चट्टान के पीछे बस पैर रखने की जगह भर में सैनिक तीन दिन तक फंसे रहे थे। तब पाकिस्तानियों ने भारतीय सैनिकों को बाहर निकलने के लिए उकसाने की कोशिश की और ताना मारते हुए कहा,
ऊपर आ जाइए साहब, हमारे पास हथियार नहीं है, आकर अपने मेजर साहब की बॉडी ले जाइए।
तब कैप्टन निम्बालकर ने जवाब दिया,
मैं तो तुम्हारी बॉडी भी ले जाने आया हूं।
उस रोज ऐसा नहीं हो पाया। वीरगति को प्राप्त हमारे सैनिकों के शरीर वहीं रहे।
लेकिन जब पूरी स्थिति को आंक कर भारत ने अंतिम आक्रमण किया था, तब पाकिस्तानियों की लाशों को उठाने वाला कोई नहीं था। हम अपने शहीद पराक्रमियों को भी वापस लाए और पाकिस्तानियों की लाशों को भी दफन किया। तोलोलिंग ठीक मुख्य सड़क पर था, इसीलिए इस चोटी पर पाकिस्तानी नियंत्रण ऐसा था जैसे वो हमारा गला घोंट रहा। पांच सौ दस किलोमीटर लंबे श्रीनगर करगिल लेह हाईवे का एक अहम हिस्सा बत्तीस दिन की कोशिशों के बाद मुक्त हो चुका था। हफ्तों से जूझ रही भारतीय सेना को उसकी पहली कामयाबी मिली थी तोलोलिंग में। कहने को यह केवल एक लड़ाई की जीत थी, पर करगिल में हर मोर्चे पर लड़ रहे जवानों को हौसला दे रही थी। तोलोलिंग में तो सभी जवानों का मनोबल सातवें आसमान पर था। तोलोलिंग में जीत मिल गई थी, चोटी पर तिरंगा लहरा रहा था, पर यह बस लड़ाई की शुरुआत थी। दुश्मन ने मरते मरते रीइंफोर्समेंट्स की गुहार लगा दी थी, यानी तोलोलिंग पर काउंटर अटैक लाजमी था।
बाद में काउंटर अटैक में मेरे साथियों ने बहुत गोली लगी, वो नौ तो शहीद हो ही गए। और उसके बाद में जो हमारे साथी सतवीर चीता था, प्रदीप था दिल्ली का, जो मतलब उसका भी गोली लगी। कई आदमियों को तोलोलिंग पर हमारी चार्ली कंपनी के, मेरी कंपनी के बहुत आदमियों को गोली लगी जो आज जिंदा भी है।
तोलोलिंग पर नियंत्रण मजबूत रखने की आवश्यकता थी और वो भी तेज गति से। बारह जून को तोलोलिंग जीतने के बाद तेरह जून की सुबह तक राजपुताना राइफल्स के जवानों ने तोलोलिंग से करीब सौ मीटर दक्षिण पश्चिम में स्थित बर्बाद बंकर को हासिल कर लिया था।
अब तक हमारी बोफोर्स तोपें पहुंच चुकी थी और बोफोर्स से तोलोलिंग को कमज़ोर करने के लिए बहुत ज़रूरी था कि वहाँ पे हेवी सेलिंग कराई जाए। तो क्रेस्ट के अंदर आर्टिलरी का इफेक्ट फायर डालने के लिए वो ही एक ऐसी जगह थी, वो एक बंकर था जहाँ पे इफेक्टिव फायर आरटी के गोले वहाँ ज़्यादा गिर रहे थे, जिसकी वजह से वहाँ सारा बर्बाद हो गया। इसीलिए हमारी यूनिट ने ही उसका नाम बर्बाद बंकर रखा और उसी का रेफरेंस देकर के आगे की लड़ाई लड़ी गई।
ग्रेनेडियर्स पर जिम्मा था हम पर कब्जा करने का। इस बेहद महत्वपूर्ण फीचर पर दुश्मन मजबूती से काबिज था। एक एक कदम आगे बढ़ाना ऐसा था जैसे शोलों के दरिया से गुजर कर जाना।
पाकिस्तान ने तो सारे बंकर बना रखे थे, उसको संगर की तरह पत्थरों से बना रखे थे। They were strong fortified positions. तभी तो शुरू शुरू में कितनी हमें परेशानी हुई थी। First about two three weeks we had huge casualties.
जवानों को गोलियां लगती, वो गिरते, फिर भी आगे बढ़ते। ये लड़ाई सिर्फ एक चोटी की नहीं थी, बल्कि दो किलोमीटर लंबे क्षेत्र की थी। उम्मीदें मध्यम थी, लेकिन हिंदुस्तानी सैनिकों का शौर्य बेमिसाल। चौदह जून तक हम पर हिंदुस्तानी नियंत्रण था।
This is a classic example in the military history across the world, जब इन्फेंट्री ने इस किस्म की हाइट्स को कब्जा किया है। आसान नहीं है ये, इसके लिए बड़ा दिल चाहिए, इसके लिए बड़ा दिमाग चाहिए, इसके लिए बड़ा जोश चाहिए। उसी वजह से ये हो सकता है, नहीं तो वरना नहीं हो सकता ये।
तोलोलिंग से खदेड़े जाने से दुश्मन को तगड़ा झटका लगा था। तीन दिन में आसपास की जो अहम चोटियां थीं वो वापस हिंदुस्तानी नियंत्रण में आ चुकी थी। अब टू राजपुताना राइफल्स पर जिम्मा था इस नियंत्रण को आगे सशक्त करना। इसके लिए थ्री पिंपल्स कॉम्प्लेक्स में आक्रमण की योजना थी। तारीख चुनी गई अट्ठाईस जून उन्नीस सौ निन्यानवे। अट्ठाईस जून की रात थी जब टू राजरिफ की टुकड़ी ने रिज पर चढ़ाई शुरू की। उस रोज चांदनी रात थी, यानी रात होने के बावजूद भरपूर रोशनी, और दुश्मन उन्हें सीधा देख सकता था। निशाना साध कर गोलियां चला रहा था। इस टुकड़ी में शामिल थे तेईस साल के लेफ्टिनेंट विजयंत थापर।
आखिर में वो सिर्फ पंद्रह मीटर दूर थे पाकिस्तानियों से, और उनके साथ क्योंकि इतनी नैरो हो गई थी रिज लाइन नॉल के आगे कि उसके ऊपर दो या तीन आदमी से ज़्यादा नहीं जा सकते थे, तो दो ही आदमी थे आगे बिल्कुल, एक विजयन था, एक उनका नायक तिलक सिंह, दोनों थे, और एक पत्थर की आड़ से वो पाकिस्तानियों को एंगेज कर रहे थे।
आगे बढ़ते हुए कई जवानों को गोलियां लग चुकी, पर कोई विकल्प नहीं था। जब अंधाधुंध गोलियां बरसती तब सैनिक खतरनाक खाई की आड़ लेते, और जब दुश्मन बंदूकों को रीलोड करने के लिए रुकता तब जल्दी से जितना चढ़ सकते थे चढ़ जाते।
क्या आप अपना मीडिया प्लान बनाना चाहते हैं स्मार्ट? तो चुनिए नए चैनल aaj tak live टीवी को अपने कनेक्टेड डिवाइसेस पर। पहुंचिए।
देश में कोरोना से जुड़े प्रतिबंधों में ढिलाई के बाद से बीते कुछ समय में संक्रमण के मामले तेजी से बढ़े हैं। इसकी वजह है बूस्टर डोज लगवाने में बढ़ती जा रही लापरवाही। दिल्ली के आंकड़ों से समझें तो कोरोना से पिछले महीने जितनी मौत हुई है उतनी इसके पहले पांच महीनों में हुई थी। यानी कोरोना के मामले बीते महीने तेजी से बढ़े हैं। ये हाल तब है जबकि सरकार ने पंद्रह जुलाई से पचहत्तर दिनों के लिए बूस्टर डोज को आजादी के अमृत महोत्सव के तहत फ्री लगाने का ऐलान किया हुआ है। ये लापरवाही कितनी भारी है, इसका अंदाजा इससे लगाया जा सकता है। आठ महीने में देश भर के अस्पतालों में जितने लोग कोरोना की वजह से भर्ती हुए हैं, उनमें नब्बे फीसदी ने बूस्टर डोज नहीं लगवाई थी। National Technical Advisory Group on Immunisation यानी N T A G I के मुताबिक इस हफ्ते के पहले दो दिनों में कोरोना मरीजों की संख्या अचानक से तैंतीस फीसदी बढ़ी है।
कोविड का बूस्टर डोज जरूर लगवाएं। ये एक मैसेंजर आर एन ए virus है जिसकी रूपरेखा हर साल बदलती है और हर साल एक नए वेरिएंट हमारे सामने आ सकती है। फिलहाल हमारे सामने एक ओमिक्रॉन वेरिएंट है और हमारे अस्पताल में जीन सीक्वेंसिंग के ये से ये पता लगा है कि इसकी एक सब वेरिएंट जो सेंटोरस के नाम से प्रसिद्ध है वो नब्बे प्रतिशत लोगों को ग्रसित कर रही है।
बूस्टर डोज को लेकर लोगों की लापरवाही का आलम भी N T A G I के आंकड़ों में साफ दिखाई देता है। इसके मुताबिक बूस्टर डोज लगवाने के योग्य लोगों में से अब तक महज बीस परसेंट लोगों ने ही प्रिकॉशनरी डोज लगवाई है। इनमें से अठारह से उनसठ साल के सतहत्तर करोड़ लोग बूस्टर डोज ले सकते हैं, लेकिन केवल बारह परसेंट ने ही ये खुराक ली है। वहीं frontline workers, health care workers और साठ साल या उससे ज्यादा के सोलह दशमलव आठ करोड़ लोग प्रिकॉशनरी डोज के लिए एलिजिबल हैं, जिनमें से केवल पैंतीस फीसदी को ही वैक्सीन की ये डोज लगी है। N T A G I के आंकड़ों के मुताबिक पंद्रह जुलाई के बाद से अब तक दस करोड़ लोगों को वैक्सीन की तीसरी डोज लगी है। ऐसे में साफ है कि अगर बूस्टर डोज के प्रति लोगों की ये लापरवाही जारी रही तो फिर त्योहारों और शादियों के मौसम में कोरोना के केस बढ़ने का खतरा मंडरा सकता है। आज तक ब्यूरो।
जंगल का भालू जंगल का मोर, शेर की दहाड़ से मचता है शोर। The jungle show आज तक डिजिटल पर। सोशल मीडिया पर लिखिए हैशटैग the jungle show और देखिए हमारे ये शो।
राजरिफ के योद्धा अब पाकिस्तानी बंकरों से केवल पंद्रह मीटर की दूरी पर थे। गोलियां तेज बारिश की तरह बरस रही थी। लेफ्टिनेंट विजयंत थापर नायक तिलक सिंह के साथ इसी फासले से मुकाबले में डट गए। सामने से दो मशीन गन लगातार गोलियां बरसा रही थी। जब लगभग डेढ़ घंटे के बाद भी संघर्ष का कोई नतीजा नहीं निकला तो लेफ्टिनेंट विजयंत थापर ने आगे जाकर दुश्मन का काम तमाम करने का फैसला किया।
लगभग एक घंटे तक, चालीस मिनट से एक घंटे तक उनकी आपस में खूब एक्सचेंज ऑफ फायर हुआ। पूरी, मैं जब गया था वहाँ पे पूरी वो जगह खाली खोखों से भरी पड़ी थी और उस तरफ पाकिस्तानी थे, वो भी उतनी ही फियर्स फायरिंग वो भी कर रहे थे और पत्थर पूरा बुरी तरह से मशीन गन की फायर से पेपर हो चुका था। और जब खूब गाली गलौच भी हो रहा था, गाड़ियाँ ये आपस में फायरिंग भी चल रही थी और गालियाँ भी दे रहे थे एक दूसरे को। और उसके बाद में थोड़ा वक्फा हुआ फायर में, तो विजय ने सोचा कि ये अच्छा मौका है, इनके ऊपर बंकर के ऊपर धावा कर देते हैं। और जैसे ही वो खड़े हुए उसी वक्त वो पाकिस्तानी ने गोलियां चला दी।
दुश्मन की गोली लेफ्टिनेंट विजयंत थापर की बाईं आंख को भेद गई। उनका निढाल शरीर नायक तिलक सिंह की बाहों में गिर गया। अपने जिंदा दिल अफसर को इस हाल में देखते ही जवानों का खून खौल उठा। वो मौत बनकर पाकिस्तानियों पर बरसे।
टाइगर हिल के पीछे ब्लैक रॉक, थ्री पिंपल और नोल के ऊपर हमारी यूनिट को टास्क दिया गया, जिसके अंदर अट्ठाईस जून की रात को हमारी यूनिट ने तीनों ऑब्जेक्टिव को लिया, जिसकी हमें बहुत कीमत चुकानी पड़ी। मेरे तीन साथी अधिकारी मेजर पद्मपानी आचार्य, कैप्टन केंगेरसु और कैप्टन थापर शहीद हो गए और सात जवान शहीद हो गए। लेकिन हमने वहाँ भी विक्ट्री हासिल करी। ये बिल्कुल सही है, हमारी यूनिट के जब चार अधिकारी, दो सरदार साहिबान और बीस जवान खत्म हो गए थे, तो इतनी हमारे अंदर शोक की लहर थी कि हम उसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। मेरे सी ओ कर्नल रविंद्रनाथ साहब हिल गए थे, लेकिन हम लोगों ने आपस में बैठ करके और हिम्मत बंधा के हिम्मत रखी।
सुबह की रोशनी फैली तब तक पाकिस्तानी बंकर ध्वस्त हो चुके थे, दुश्मन भाग चुका था और हिंदुस्तान ने अपनी जमीन वापस हासिल कर ली थी। लेकिन राजरिफ ने बाईस सैनिक और तीन अफसर खो दिए थे। यह उनका बलिदान ही था कि रणनीतिक तौर पर यह असंभव मिशन सफल हुआ था। करगिल युद्ध में हर मोर्चा मिशन इम्पॉसिबल जैसा था, पर भारतीय सैनिकों के हौसले के आगे कोई दुश्मन टिक नहीं सकता। अभी के लिए इतना ही। कैमरा पर्सन सतीश रुहाल और सैयद मोहसिन के साथ मुझे दीजिए इजाजत। Vande Mataram.
फालतू बात या बकवास नहीं करेंगे बर्दाश्त। खड़ी हो जाएगी खाट जब चित्रा लगाएगी वाट, वाट लगाती।
गोवा पुलिस सुधीर सांगवान को सोनाली फोगाट के कत्ल के केस में गिरफ्तार करके रिमांड पर ले चुकी है। गोवा पुलिस हिसार से लेकर गुरुग्राम तक सोनाली के तमाम ठिकानों तक पहुंचने की कोशिश कर रही है ताकि मौत का सच कहीं भी हो उसे तलाशा जा सके। उधर सोनाली के वकील ने भी दावा किया है कि हिसार तहसील दफ्तर से सोनाली के नाम पर दर्ज प्रॉपर्टी का रिकॉर्ड चेक करने से पता चला है कि सुधीर की नजर सोनाली की जमीन पर थी। सवाल उठता है कि आखिर सोनाली के पास कितनी जमीन थी और कहां-कहां उसकी प्रॉपर्टी थी जिस पर घर वालों के मुताबिक सुधीर की नजर थी और उसी की वजह से उसका दोस्त भी सोनाली का मुरीद हो रहा था। सोनाली फोगाट के पास अच्छी खासी जायदाद थी। दो हज़ार उन्नीस में विधानसभा का चुनाव लड़ते वक्त सोनाली ने जो हलफनामा दिया था उसके मुताबिक हिसार सिरसा हाईवे पर सवा छह एकड़ की जमीन, हिसार से संत नगर में कोठी, नोएडा और गुरुग्राम में एक एक फ्लैट, पचास तोले सोने के जेवर। हालांकि सोनाली फोगाट के नाम कोई गाड़ी नहीं थी। सोनाली के पति संजय फोगाट की दो हज़ार सोलह में मौत हो जाने के बाद जमीन का इंतकाल और गिरदावरी सोनाली के नाम हो गई। इसमें से तीन एकड़ में सोनाली का ढुंडूर फार्म हाउस और बाकी सवा तीन एकड़ में वेयर हाउस बना है। इस जमीन का मार्केट रेट इस समय दो करोड़ रुपए प्रति एकड़ से अधिक है, यानी सिर्फ इस जमीन की कीमत ही साढ़े बारह करोड़ रुपए से अधिक है। उस पर फार्म हाउस और वेयर हाउस बना होने की वजह से इसके दाम इससे कई गुना अधिक हैं।
सोनाली के घर वालों का आरोप है कि सुधीर सांगवान जानता था कि जमीन का पट्टा टूट गया है। ऐसे में उसने सोनाली की ये जमीन निन्यानवे साल के लिए खुद लीज पर लेने के लिए हिसार तहसील दफ्तर में एप्लीकेशन दायर की थी। ये कुछ ऐसे पहलू हैं जिन्हें नजरअंदाज तो नहीं किया जा सकता, लेकिन मौत की असली कहानी प्रॉपर्टी के विवाद में कहीं छुपते भी जा रही है, क्योंकि पुलिस का सारा ध्यान अब जायदाद हथियाने के मामले में सिमट कर रह रहा है। मंजीत सहगल, हिसार, आज तक।
क्या आप अपना मीडिया प्लान बनाना चाहते हैं स्मार्ट? तो चुनिए नए चैनल aaj tak live टीवी को अपने कनेक्टेड डिवाइसेस पर। पहुंचिए इंटरनेट से जुड़े करीब सौ मिलियन स्मार्ट व्यूअर्स तक। एडवर्टाइज करने के लिए ईमेल कीजिए sales at aaj tak dot com.
Corona काल में भारतीयों की खपत पर भारी असर हुआ था। भारत की कुल जी डी पी में करीब आधी हिस्सेदारी रखने वाली ये खपत अब वापस पटरी पर लौटने लगी है। आर बी आई के पेमेंट के आंकड़ों से भारतीय रिटेल ग्राहकों की बढ़ती खपत की सुनहरी तस्वीर सामने आई है। इन आंकड़ों के मुताबिक अगस्त में यू पी आई ट्रांजैक्शंस में पिछले साल के